प्यारे बच्चों, ये है आपकी सामाजिक ज्ञान की कार्यपत्रक संख्या तेरह, जो आपको आज दिनांक 9 नवंबर 2020 को करनी है। सभी बच्चे अपने नाम और अपने कक्षा अध्यापिका का नाम, अध्यापक का नाम ज़रूर लिखेंगे। देखिए, आज की वर्कशीट में हम क्या करने वाले हैं? आज की वर्कशीट में हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरह से आदि मानव ने खेती करना सीखा और उसके बाद चरवाहे कैसे बने वो, ये शुरुआत कैसे हुई। तो देखिए, पुरुषों और महिलाओं और बच्चों ने समतः संभवतः कई चीज़ें देखी, जैसे कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे पाए जाते हैं, बीज कैसे डंठल से टूट कर गिरते हैं, ज़मीन पर बीजों का गिरना और उनसे नए पौधे उग जाना। इसी तरह उन्होंने पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया होगा। उन्हें पक्षियों और जानवरों से बचाने के लिए कोशिश की होगी ताकि वह बढ़ सके, उनके बीज पक सके। इस प्रकार वे धीरे धीरे किसान बन गए। बेटा, उन्होंने भी देखिए, वो प्रकृति के साथ तो रह ही रहे थे और उन, उनके पास आसपास चारों तरफ़ प्रकृति की देन थी और वो सब पौधों को, पक्षियों को, सबको ऑब्ज़र्व करते थे, सबको देखते थे। उन्हें देखते देखते उन्हें पता चला होगा कि किस तरह से बीज जो है वो पक जाते हैं और जब पकने के बाद वो धरती पर गिर जाते हैं तो उसके बाद उसी का एक नया पौधा बन जाता है। तो फिर धीरे धीरे उन्होंने उन बीजों से जो पौधे बने उनकी देखभाल करनी शुरू की, उसकी ज़रूरतों का पता चला कि पानी चाहिए होता है पौधे को और धीरे धीरे वो आगे खेती की और बीजों को संभालना और सब चीज़ें सीख गए। अब देखिए, इसी तरह लोगों ने जानवरों के लिए अपने घरों के आसपास खाना छोड़कर उन्हें आकर्षित कर रहे करके उन्हें पालतू बनाया होगा। सबसे पहले जिन जानवर को पालतू बनाया होगा वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था। बाद में लोगों ने उन जानवरों को प्रोत्साहित किया, उनके घरों के आसपास आने लगे। ये जानवरों, जानवर जैसे भेड़, बकरी, मवेशी और सुअर भी झुंड में रहते थे। उनमें से ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग इन जानवरों को अन्य जंगली जानवरों के हमलों से बचाते थे। इस तरह वे चरवाहे बन गए। तो जब बकरी, भेड़ और सुअर इनको जब लोग बचा लेते थे दूसरे जंगली जानवरों के शिकार बनने से, तो धीरे धीरे देखो बेटा, एक विश्वास भी पैदा हो जाता है। उन जानवरों को भी लगा कि उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा और उन्हें खाने को दिया जाता था, जिससे वो आकर्षित हो जाते थे और धीरे धीरे वो पालतू बन गए। और जब वो उनके साथ रहने लगे तो चरवाहे बनकर जो मनुष्य है वो उन्हें लेकर जाते थे, उन्हें घास आदि खिलाते थे और उन्हें चरवा कर लेकर आते थे। तो जो चराने लेके जाते थे उन्हें चरवाहा कहा गया। बसने की प्रक्रिया वह है।
अब पहले खाना बदोश की तरह जो आदि मानव था एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था, फिर उसके बाद उसने शिकार करना सीखा। शिकार करने के साथ उसने चीज़ों को इकट्ठा करना, अपना भोजन ढूंढना सीखा। और बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। अब एक स्थान पर रहने लगा मनुष्य, और जब एक स्थान पर रहने लगा तो देखिए तभी उसने ये घर भी बनाया और यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर जानवरों को भी पाला, पौधों का भी ध्यान रखा आसपास, और अपनाए गए पौधे और जानवर जंग, जंगली पौधों और जानवरों से अलग हो जाते हैं। तो अपनाए गए पौधे और जानवर जंगली पौधों और जानवरों से अपनाए गए मतलब क्या है यहाँ पर, जिनको उन्होंने, जिनका ध्यान रखना शुरू किया, जो उनके पास पालतू बन गए, वो जंगली जानवर आदि से, जंगली पौधों से, जंगली जानवरों से अलग हो जाते हैं क्योंकि उनकी देखभाल अच्छे से हो रही थी। ऐसा इसलिए क्योंकि लोग पालतू जानवरों और जानवरों के पालतू बनाने के लिए चुनते हैं। उदाहरण के लिए वे उन पौधों व जानवरों का चयन करते हैं जिन्हें बीमारी का खतरा नहीं है। और एक ये भी कारण है कि वो कम से कम जो उन्हें परेशानी हो, इसलिए मनुष्य ने वो पौधे और वो जानवर चुने जिनको कोई बीमारी होने का खतरा अधिक नहीं है, जो आराम से उनके साथ रह सकते थे। उसके बाद देखिए जीवन का एक नया तरीका। यदि आप एक बीज लगाते हैं तो आप देखेंगे कि इसके बढ़ने से कुछ समय लगता है और यह कई दिनों, हफ्तों, महीनों और कुछ मामलों में वर्षों के लिए हो सकता है। जब लोगों ने पौधों को उगाना शुरू किया तो इसका मतलब था कि उन्हें पौधों की देखभाल करने, पानी निकालने, निराई करने, पशु पक्षियों को भगाए जाने के लिए लंबे समय तक एक एक जगह पर रहना पड़ता और फिर अनाज का उपयोग सावधानी से किया गया जाता था, जाना था। ये सब चीज़ों का ध्यान रखना मनुष्य ने सीख लिया, क्योंकि अनाज को भोजन और बीज दोनों के लिए संग्रहित किया जाता था। जो अनाज था बेटा, एक तो उससे भोजन हम लोग खाने के लिए इस्तेमाल करते थे और साथ साथ दोबारा पौधे उगाने के लिए भी उस अनाज का इस्तेमाल होता था, क्योंकि वो है क्या, वो तो है एक बीज। इसलिए लोगों ने इसे भंडारण के तरीकों के, इसके भंडारण यानी कि इसको इकट्ठा करके कैसे रखा जा सकता है, लंबे समय तक कीड़े आदि से बचाया जा सकता है, ये तरीके सीखे। कई क्षेत्रों में उन्होंने मिट्टी के बड़े बर्तन बनाने शुरू किए या टोकरी बनाई या ज़मीन में गड्ढे खोदकर उसमें भी रखा अनाज को। तो अब यहाँ देखिए जो यहाँ क्वेश्चन भी दिया गया है बीज के रूप में, तो बीज के रूप में खाद, बीज किस किस रूप में है, खाद्य के रूप में है, उपहार के रूप में है और भंडारण के लिए भी है। तो बीज का कहाँ कहाँ प्रयोग हो रहा है, तो खाद्य, खाद्य पदार्थ के रूप में भी है, उपहार के रूप में भी है, भंडारण के रूप में भी है। अब देखिए जो आज के आपके वर्कशीट के प्रश्न हैं, वो पहला प्रश्न है लोगों ने खेती कैसे सीखी। तो लोगों ने खेती कैसे सीखी बेटा, ये आपका प्रश्न है।
लोगों ने पहले क्या किया? लोगों ने पहले ये समझा कि खाद्य पदार्थ पाए जाते हैं, जो चीज़ें कहाँ कहाँ पर मिलती हैं और कैसे वो टूटकर ज़मीन पर बीजों का गिरना, उससे नए पौधे उग जाते हैं। ये जब मनुष्य ने जाना तभी उसने खेती करना शुरू कर दिया होगा। तो अब देखिए यहाँ तक बेटा, यहाँ से लेके यहाँ तक आपका आ जाएगा आंसर नंबर वन। और हो सकता है कि उसने जानवरों से भी बचाने की कोशिश की, तो ये भी एडिशनल पॉइंट है अगर आप लिखना चाहें तो। उसके बाद है बसने की प्रक्रिया क्या है। तो बसने की प्रक्रिया क्या है बेटा? बसना मतलब एक ही जगह पर रहना। तो एक ही जगह पर कब रहे वो? जब उन्होंने, यहाँ पे देखिए आपका उत्तर नंबर दो, बसने की प्रक्रिया वह है जिसे लोगों ने पौधों को उगाना, जानवरों की देखभाल करते हुए उन्हें अपनाए गए पौधे और जानवर, जंगली जानवर का ध्यान रखना उन्होंने शुरू किया। तो यहाँ पर क्या है, देखभाल करते, और उसके बाद है अपनाए गए पौधे और जानवरों, जानवर जंगली पौधों और जानवरों से अलग कैसे होते हैं, क्योंकि उनकी देखभाल की जाती है और पालतू उसे बनाया जाता है जो कम से कम बीमार हो। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर हो जाएगा वो क्या है, लोग एक ही जगह पर रहते थे, जब उन्होंने खेती करना भी सीख ली, अपने आसपास पौधों का भी ध्यान रखते थे, जानवरों की भी देखभाल करते थे और उन जानवरों से उन्हें फिर जो उनकी ज़रूरतें हैं वो पूरी हो जाती थी। अब देखिए उत्तर नंबर तीन, अनाज के उपयोग के तरीके क्या थे। तो बेटा अनाज के उपयोग के तरीके, तो अनाज के उपयोग के तरीके ये आपके यहाँ लिखे हुए हैं। बीज के रूप में अनाज प्रयोग होता है, खाद्य के रूप में प्रयोग होता है और उसके बाद उपहार के रूप में और भंडारण के रूप में भी अनाज का प्रयोग उपयोग किया जाता है। तो ये है आपका उत्तर नंबर तीन। तो इस तरह से बेटा आपकी जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। और सभी ध्यान रखेंगे, अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, अपने घर में सबको कहेंगे कि कोविड नाइन्टीन के स्प्रेड को रोकने के लिए सभी गाइडलाइंस को फॉलो करें। Wash your hands with soap and water regularly, wear a mask and take care of social distancing of six feet और टू या टू यार्ड्स। बेटा कोविड नाइन्टीन बहुत ज़्यादा फैल रहा है, दिल्ली में बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं और उसका कारण क्या है कि फेस्टिवल सीज़न है, इस समय फेस्टिवल टाइम है, तो सभी लोग बाहर मार्केट्स में चले जाते हैं, सभी गाइडलाइंस का फॉलो नहीं करते हैं, जो कि बहुत गलत है। अगर हम गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करेंगे तो हम कोविड नाइन्टीन के स्प्रेड को रोक नहीं सकेंगे और ये बहुत भयानक रूप ले लेगा। इसलिए हमें तीनों गाइडलाइंस फॉलो करनी है। Use a mask, take care of physical distance, शारीरिक दूरी जो छः फीट या दो गज़ की कम से कम होनी चाहिए, और साथ ही साथ बेटा आप हैंड्स वॉश तो कर रहे हैं और अच्छा खाना खाइए जो आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करे। और साइड बाय साइड आप इन चीज़ों का जब ध्यान रखेंगे, मास्क का यूज़ करेंगे, रेगुलर हैंड्स वॉश करेंगे और डिस्टेंस, फिज़िकल डिस्टेंस का ध्यान रखेंगे तो हम सभी इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। एंड बेटा ध्यान से पढ़िए, समझ कर पहले एक बार फिर दोबारा बाद में वीडियो देख लीजिए, लेकिन समझिए, सिर्फ रिटन वर्क का नहीं कि आपको आंसर मिल जाए और आप आंसर कर लें, उसे समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए keep learning, enjoy learning, stay blessed and healthy. Thank you.